नेट प्रॉफिट प्रेशंट वन किमिशन इज अलावड यहीं जब हम कुई चीज किसी एजेंट के थूँ बेचेंगे एजेंट के थूँ बेचेंगे तो उस पे हमें उस एजेंट को कुछ फिक्स परसंट जो है परसंटेज टोटल सेलिंग प्राइस की देनी पड़ती है इसका मतलब है जितनी की वो चीज सेल होगी उस सेल प्राइस का वो परसंट जो हम उस एजेंट के साथ फिक्स करते हैं वो उसको देने के बाद हमारे पास जो सेलिंग प्राइस हमें मिलेगी वो कहलाती है नेट सेलिंग प्राइस अब जब आप नेट सेलिंग प्राइस से क cost price minus करेंगे यानि जितने की हमने वो चीज ली थी तो वो हमारे पास कराएगी net profit net profit अब अगर मैं उस net profit का percent मालूम करूँ जो के सम कभी-कभी जो है वो selling यानि net profit as percentage of selling price होता है या जो है net profit as percentage of cost price होता है तो आम तोर पर हम उसको cost price का साथ compare करते हैं तो net profit over cost price cost price multiplied by 100% करेंगे तो इस चीज को हम कहते हैं net profit percent when commission is allowed हम एक example लेते हैं और उसमें हम without commission भी देखते हैं profit percent क्या होगा और with commission देखते हैं profit percent क्या होगा दीक है उससे आपको बिलकुल ये बात clear हो जाएगी चलेंजी हम देखते हैं हमारे पास एक person है जिसका नाम है एहमद चलें एहमद ठीक है एहमद ने एक घर खरीदा ठीक है उसकी cost price कितनी है यानि जितने का उसने हरीदा वो है five hundred thousand यानि पांच लाक रुपया ठीक है रुपीज में है ये उसके बाद इसने ये घर जो है वो बेचना है ठीक है लाइक फर्स करें एक साल के बाद ये दो साल के बाद वो ये घर बेचता है अब यहाँ पे दो situation है यहाँ पे मैं दो situation में आँगा ठीक है situation A and situation B मैं यहाँ पे separate कर देता हूँ देखें situation A में एहमद ने खुद ही एक customer डूंडा एक client डूंड लिया यानि जिसने घर लेना था उसको हुद ही डूंडा और खुद ही उसको बेच दिया यानि selling price कितनी होगी फिर रुपीज six lakh कितनी six lakh ठीक है इसका मतलब है अगर उसने पांच लाग का लिया और छे लाग का बे दिया तो profit उसका कितना हो गया cost price I mean sell price minus cost price तो से लाग minus पांच लाग तो इसको profit हो गया एक लाग रुपे एक लाग रुपे जबकि situation number two है यह case one है case केस one यह है case two यह है कि इसको घर बेचने के लिए कोई बंदा नहीं मिल रहा अब इसने क्या किया कि यह चला गया एक agent के पास agent दरसल वो होते हैं जो के लोगों को help करते हैं चीजों को purchase करने में या sale करने में अब जब agent जो है agent के पास गया तो agent ने अपनी services provide करने के टू परसंट जो है वो commission मांग लिया यानि agent ने कहा कि वो गर जितने का भी बिखेगा उस पे 2% जो होगा वो agent का होगा यानि selling price 2% of sale price अब फर्स करें उस agent ने एक ऐसा बंदा डूंड लिया जिसने वो गर ले लिया कितने का 6 लाग का छे लाग का लेकिन अब इस 6 लाग के उपर 2% जो है वो उस agent ने भी लेने है तो हम पहले फाइन रूट करते है agents commission agents commission agents commission यानि अब 6 लाग जो है ये एहमद को नहीं मिलेगा सारे का सारा बलकि इसमें agents commission निकालेंगे two over one hundred two percent का मतलब है one hundred of selling price 6 लाग रुबे अब इस पर ये two zero इस two zero से cancel और छे हजार दरब दो बारह हजार बारह हजार यानि रूपीज 12,000 रूपीज 12,000 तो है वो ले रहा है agent अब इसका मतलब है जो एहमद को पैसे मिलेंगे नहीं एहमद के लिए sale, एहमद के लिए sale price कितनी है या एहमद को वो घर कितने में कितने का उसने बेचा उसको बोलते है net selling price net selling price वो कैसे final की जाएगी इसको हम next वीडियो में continue करते हैं चुके time हमारे पस हत्म हो गया तो next वीडियो में देखते हैं कि further इसके लिए क्या क्या चीज़ें हैं और किस दासे comparison किया जा सकते हैं हुआंट